नमस्कार, मैं प्रिया। आज है इकतीस अगस्त। चले जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। बिहार में कोविड उन्नीस प्रभावितों की संख्या पहुंची एक लाख पैंतीस हजार के पार। बिहार में कोविड उन्नीस प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा किए गए जानकारी के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर दो हजार अठहत्तर नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की कुल संख्या एक लाख पैंतीस हजार तेरह पर पहुंच गई है। अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो इसमें araria में एक सौ एक, arwal में तैंतीस, aurangabad में चौसठ, banka में तैंतीस, begusarai में नवासी, bhagalpur में एक सौ दो, bhojpur में उनासी, buxar में अठारह, darbhanga में उनतीस, पूर्वी चंपारण में अस्सी, gaya में छियालीस, gopalganj में चालीस, jamui में तीस, jehanabad में छियालीस, kaimur में पंद्रह, katihar में छियालीस, khagaria में बारह, kishanganj में तीस, lakhisarai में चौदह, madhepura में अड़तालीस, madhubani में एक सौ सोलह, munger में तेईस, muzaffarpur में चौरासी, nalanda में उनचास, nawada में पंद्रह, patna में दो सौ तिरपन, purnea में सौ, rohtas में पचास, saharsa में एक सौ बारह, samastipur में छप्पन, saran में सैंतालीस, शेखपुरा में अठारह, शिवहर में ग्यारह, सीतामढ़ी में चौबीस, siwan में सत्रह, सुपौल में बयालीस, वैशाली में छब्बीस, पश्चिम चंपारण में अठहत्तर। वहीं कोविड उन्नीस से ठीक होने वालों की संख्या में भी इजाफा देखा जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से शाम चार बजे तक जारी किए गए अपडेट के अनुसार कुल मिलाकर एक लाख सत्रह हजार तीन सौ पांच मरीज ठीक हो चुके हैं और छह सौ अट्ठासी लोगों की जान जा चुकी है। बिहार के चंपारण के बरना का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया जिक्र। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिन अपने मन की कार्यक्रम के दौरान बिहार के चंपारण जिले की परंपरा बरना का जिक्र किया है। इस परंपरा को साठ घंटे के बरना के नाम से जाना जाता है। लोगों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि बहुत बारीकी से देखने पर हमें पर्व और पर्यावरण के रिश्तों के बारे में पता चलता है। इन दोनों ही चीजों के बीच एक गहरा रिश्ता है। मिली जानकारी के अनुसार पर्व में पर्यावरण और प्रकृति के साथ सहजीवन का संदेश छिपा होता है। वहीं कई सारे पर्व प्रकृति की रक्षा के लिए भी मनाए जाते हैं। बिहार के चंपारण में सदियों से थारो आदिवासी समाज के लोग साठ घंटे के लॉकडाउन या उनके ही शब्दों में कहे तो साठ घंटे के बरना का पालन करते हैं। प्रकृति की रक्षा के लिए बरना को थारू समाज में अपनी परंपरा का हिस्सा बना लिया और सदियों से बनाया हुआ है। बिहार में इन सात शहरों में होगी जेईई मेंस की परीक्षा। जेईई मेंस की परीक्षा के आयोजन को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। वहीं अब एन टी ए की तरफ से तैयारी पूरी कर ली गई है और साथ ही खबर भी साझा कर दी गई है, जिसके तहत कोविड उन्नीस के माहौल में परीक्षा केंद्रों की संख्या में बढ़ोतरी की गई है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने बिहार के सात शहरों में तैंतालीस सेंटर का निर्माण करवाया है। टेस्टिंग एजेंसी के अनुसार यह परीक्षा patna के बीस, bhagalpur के चार, muzaffarpur और darbhanga के पांच, gaya के चार, purnea और आरा के दो दो सेंटरों में आयोजित होगी। वहीं परीक्षा में साफ तौर पर निन्यानवे प्रतिशत छात्रों को पहली प्राथमिकता वाले शहर का सेंटर आवंटित किया गया है। पचास साल की उम्र को पार कर चुके पुलिसकर्मियों को रिटायर करने का फैसला हुआ निरस्त। कुछ दिनों पहले बिहार पुलिस मुख्यालय ने अपने आदेश में साफ तौर पर कहा था कि पचास साल के बाद पुलिसकर्मियों को जबरदस्ती रिटायर किया जाएगा। इस फैसले को अब पुलिस मुख्यालय ने वापस ले लिया है। मिली जानकारी के अनुसार तेईस अगस्त को सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों और रेल एस पी को एक पत्र जारी किया गया था, जिसके बाद इस आदेश को बिहार पुलिस एसोसिएशन ने विरोध किया था। एसोसिएशन के अध्यक्ष मृत्युंजय कुमार सिंह ने सरकार और पुलिस मुख्यालय को इस बारे में चिट्ठी भी लिखी थी, जिसके बाद इस फैसले को तत्काल प्रभाव से निरस्त कर दिया गया है।
jamui में एक सौ दस एकड़ में फैला इको पार्क बिहार का बनेगा गौरव। बिहार के jamui जिले में सबसे बड़ा इको पार्क का निर्माण पूरा हो चुका है। एक सौ दस एकड़ में फैले इस पार्क में Ashok Vatika, carbon forest, interpretation centre, children park, cafeteria आदि का निर्माण करवाया गया है। यह देश का एकमात्र पार्क होगा जहां पर एक कल्पवृक्ष भी लगाया गया है। मिली जानकारी के अनुसार इस पार्क में दो सौ सतहत्तर कल्पवृक्ष लगाए जाएंगे। पार्क में सैकड़ों तरह के दुर्लभ पौधे हैं। यह पौधे देश के कई हिस्सों में लाए गए हैं। वहीं इस स्थल को पर्यटक स्थल के रूप में विकसित कर दिया गया है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के आवास का ए एन एम कर्मचारियों ने किया घेराव। राजधानी patna में बीते दिन एक बार फिर से ए एन एम कर्मचारियों ने स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के आवास का घेराव किया था। मौके पर मौजूद ए एन एम ने स्वास्थ्य मंत्री की खूब बयानबाजी भी की। ए एन एम की तरफ से कहा गया है कि स्वास्थ्य मंत्री ने उन्हें आश्वासन दिया था कि उन्हें समान काम के बदले में समान वेतन मिलेगा, जो कि आज तक पूरा नहीं हो सका है। मिली जानकारी के अनुसार बड़ी संख्या में ए एन एम स्वास्थ्य मंत्री के आवास पर पहुंचे थे और नौकरी को नियमित करने की मांग कर रहे थे। बिहार के नौ मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में लगाई जाएगी R T P C R machine. Bihar के नौ मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में दो दो R T P C R machine लगाए जाने की योजना बनाई गई है, जिसको लेकर तेजी से काम किया जा रहा है। इन मशीनों के लगाए जाने के बाद जांच में तेजी आने की उम्मीद जताई जा रही है। मुख्यमंत्री Nitish kumar के निर्देश के बाद स्वास्थ्य विभाग ने यह निर्णय लिया है। इन मशीनों के लगने के बाद कोविड नाइन्टीन संक्रमित मरीजों की जांच में और तेजी आ जाएगी। अभी राज्य में औसतन सात हजार सैंपल की जाँच R T P C R machine से की जा रही है। राज्य सरकार ने इन मशीनों की मदद से बीस हजार सैंपल जाँच प्रतिदिन करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे स्वाति शर्मा की। स्वाति शर्मा एक संगीतकार है जिन्होंने बन्नो तेरा स्वैगर गाने से खूब सुर्खियां बटोरी है। सिर्फ यही नहीं, उन्होंने बॉलीवुड फिल्म में कई गाने भी गाए हैं। दो हज़ार सत्रह में स्वाति शर्मा ऐसी पहली गायिका बनी थी जिन्होंने आईफिल टावर में गाना गाया था। बन्नो तेरा स्वैगर गाने से सुर्खियां बटोरने वाली स्वाति शर्मा का जन्म चार अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को बिहार के muzaffarpur जिले में हुआ था। स्वाति शर्मा सात साल की उम्र से गाना गाती थी। बाद में जाकर उन्होंने उनके परिवार वालों ने उन्हें खूब प्रोत्साहन किया, जिसके बाद उन्होंने अपने करियर की शुरुआत सिंगिंग से की। स्वाति शर्मा को सुनिधि चौहान से भी तुलना की जाती है, जो कि बॉलीवुड की जानी मानी गायिका है। वहीं उन्होंने चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी से म्यूजिक में अपना कोर्स कंप्लीट किया है और साल दो हज़ार चौदह से लगातार गाने से जुड़ी हुई हैं। बिहार में मोबाइल टावर लगाने से पहले लेनी होगी अनुमति। बिहार में मोबाइल टावर लगाना आसान नहीं होगा, क्योंकि टावर लगाने से पहले अब अनुमति लेना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके लिए निर्धारित प्राधिकार से पूर्व अनुमति लेनी होगी। इसकी नियमावली जारी की जा चुकी है। वहीं नगर विकास एवं आवास विभाग को इस मुद्दे का नोडल बनाया गया है। निकायों द्वारा अनुमति प्राप्त की जाएगी। जिला और राज्य स्तर पर दूरसंचार समिति गठन की जाएगी। उसके बाद ही मोबाइल टावर लगाने को लेकर कोई नीति निर्धारित होगी, क्योंकि आए दिन मोबाइल टावर कहीं भी लगवाए जा रहे थे, जिसकी परेशानी को देखते हुए यह फैसला लिया गया है। Sushant Singh Rajput मामले में बहन मीतू सिंह और प्रियंका से भी पूछताछ करेगी सी बी आई। Sushant Singh Rajput के मामले में सी बी आई के हस्तक्षेप के बाद कई बातों का खुलासा लगातार होता जा रहा है। वहीं सी बी आई इस पूरे मामले में समझने के लिए जल्द से जल्द बहन मीतू सिंह और प्रियंका से भी पूछताछ करने वाली है। मीडिया रिपोर्ट के माने तो प्रियंका के पति सिद्धार्थ के बयान भी दर्ज करवाए जाएंगे। सी बी आई की टीम ने रिया के माता पिता से अभी पूछताछ नहीं की है। उनकी उम्र को देखते हुए सी बी आई की टीम उनके घर जाकर पूछताछ करेगी। बताया तो यह भी जा रहा है कि सुशांत के साथ उनकी बहन मीतू रह रही थी, लेकिन उनकी अभी तक कोई पूछताछ नहीं की गई है।
बिहार में अस्सी दिनों में नौ सौ सैंतीस एम एम बारिश हुई दर्ज। बिहार में इस बार मानसून मेहरबान नजर आई है। मौसम विभाग के अनुसार इस बार मानसून सत्र के दौरान अस्सी दिनों में नौ सौ सैंतीस एम एम बारिश दर्ज की गई है, जो सामान्य से तेईस फीसदी ज्यादा है। बिहार में पिछले दो हफ्ते में मौसम शुष्क दर्ज किया गया है, जिसकी वजह से पंद्रह अगस्त के बाद सामान्य से चौवन फीसदी कम बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग का कहना है कि चार सितंबर के बाद एक बार फिर मानसून का रुख बिहार की तरफ देखने को मिलेगा। पंद्रह सितंबर के बाद एक बार फिर से तेज बारिश के आसार हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अगले तीस दिनों में औसतन कई जिलों में चालीस से पचास एम एम बारिश होने की उम्मीद जताई गई है। बिहार में बिना मास्क लगाए घूमने वालों की जेब हुई ढीली। बिहार में बिना मास्क लगाए सड़क पर घूमने वाले लोगों पर प्रशासन और सख्ती दिखा रही है। अगस्त महीने में सिर्फ एक लाख चालीस हजार से ज्यादा लोगों को बिना मास्क में पकड़ा गया है। जहां कोविड नाइन्टीन के मामले बढ़ रहे हैं, लाखों की संख्या में गैर जिम्मेदाराना लोगों का पकड़ा जाना सिर्फ परेशानी बढ़ाने के संकेत दे रहा है। पुलिस विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार सिर्फ अगस्त महीने में बिना मास्क पहने लोगों से सत्तर लाख तेईस हजार सौ रुपए का फाइन लिया गया है। वहीं पूरे अगस्त महीने में गाड़ियों से पांच करोड़ तेरह लाख सतासी हजार एक सौ बीस रुपए का जुर्माना वसूला गया है। बोगस वोटिंग रोकने के लिए araria ने दिखाई नई राह। araria के तर्ज पर अब पूरे बिहार में बोगस वोटिंग पर नियंत्रण लाने की तैयारी शुरू हो गई है। ई वी एम के दौर में बिहार में बोगस वोटिंग की शिकायत हर चुनाव के बाद देखने को मिलती थी। इस शिकायत को ध्यान में रखते हुए लोकसभा चुनाव के दौरान araria जिले की तत्कालीन एस पी धूरत स्याली सावलाराम द्वारा लागू मॉडल को लागू कर दिया जाएगा, जिससे दूसरे के नाम पर मतदान करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि लोकसभा चुनाव के दौरान araria में दूसरे के नाम पर मतदान करने की संख्या में गिरावट देखी गई थी और साथ ही ऐसी कोशिश करने वाले तीन दर्जन लोगों के खिलाफ अभी भी प्रशासन सख्ती से पेश आ रही है, जिसको लेकर इस मॉडल को कैसे बिहार में लागू करे इसकी तैयारी शुरू हो गई है। बिहार के एक युवक द्वारा एक महीने के वेतन देने की बात पर सोनू सूद ने दिया जवाब। जहां कोविड नाइन्टीन के इस माहौल में सोनू सूद सभी प्रवासियों के लिए साथ ही जरूरतमंदों के लिए मसीहा बनकर सामने आए हैं। इसी क्रम में muzaffarpur के एक युवक मुकेश कुमार ने सोनू सूद को अपने एक महीने के वेतन को देने की पेशकश की है। उन्होंने अपने ट्विटर पर सोनू सूद को टैग करके अपने एक महीने के वेतन को डोनेट करने की बात कही। इस पर सोनू सूद ने कहा कि आपसे ज्यादा अमीर कोई नहीं हो सकता, आप अपने आसपास के लोगों की मदद करें, मैं समझ लूंगा कि आपने मेरी मदद कर दी है। आगामी विधानसभा चुनाव में कांग्रेस करेगी सत्ता परिवर्तन का आह्वान। कांग्रेस आगामी विधानसभा चुनाव में महागठबंधन का हिस्सा रहते हुए मैदान में उतरने वाली है। वहीं कांग्रेस ने मैदान में उतरने से पहले चुनावी नारा भी चुन लिया है। कांग्रेस इस चुनाव में राज्य में सत्ता परिवर्तन का नारा गढ़ रही है, जिसके तहत कांग्रेस ने अपनी चुनावी गतिविधियों में पार्टी के नए नारे का प्रयोग शुरू कर दिया है, जिसमें कांग्रेस का नारा है बोले बिहार बदले सरकार। यानी कि साफ तौर पर बिहार में कांग्रेस ने भी विधानसभा चुनाव को लेकर कमर कस ली है।
सवा लाख वार्ड सदस्यों पर अब है भाजपा की नजर। विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां तैयारियों में जुट गई है। वहीं भाजपा भी पूरी तरीके से तैयार नजर आ रही है। भाजपा की नजर प्रदेश के पंचायत और बोर्ड के जनप्रतिनिधियों पर पूरी तरीके से हो गई है, जिसको लेकर रणनीति बनानी शुरू हो गई है। भाजपा विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर काफी सतर्क दिख रही है। प्रदेश के सवा लाख वार्ड सदस्य पर भाजपा की नजर टिकी हुई है। प्रदेश कार्यालय में आयोजित वर्चुअल रैली के माध्यम से उप मुख्यमंत्री सहित कई नेताओं ने कार्य समिति कार्यकर्ताओं को संबोधित करने के दौरान उक्त बातें कही हैं। भोजपुरी सुपरस्टार अक्षरा सिंह ने अपने जन्मदिन पर किया नेक काम। भोजपुरी सुपरस्टार अक्षरा सिंह ने बीते दिन अपने जन्मदिन पर एक बच्चे की किस्मत खोल दी है। अक्षरा सिंह ने अपने जन्मदिन के मौके पर वैशाली जिले के राजा पाकर प्रखंड के बिरला लखन सिंह गांव के एक बच्चे की शिक्षा दीक्षा की जिम्मेदारी उठाने का फैसला लिया है, जिसके लिए वे बच्चे को हर महीने पढ़ाई के लिए आर्थिक मदद करती रहेंगी। आपको बता दें, बिरला लखन सिंह निवासी राम आशीष मांझी ने कुछ दिनों पहले दुनिया को अलविदा कह दिया था, जिसके बाद उनका सात वर्षीय पुत्र बेघर और अनाथ हो गया था। वहीं इसकी मदद के लिए अब अक्षरा सिंह सामने आई है। बिहार विधानसभा चुनाव में नामांकन दाखिल करने में एक साथ दो व्यक्तियों को ही मिलेगी मंजूरी। आगामी बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर के तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। हालांकि तैयारियों के बीच इस बात का भी खास ख्याल रखा जा रहा है कि पूरे देश में इस वक्त कोविड नाइन्टीन का माहौल है, ऐसे में सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करना अनिवार्य है। वहीं अब चुनाव आयोग ने नामांकन प्रक्रिया में पूरी तरीके से बदलाव कर लिया है। जारी आदेश में साफ तौर पर कहा गया है कि नामांकन प्रक्रिया में केवल दो व्यक्ति एक ही साथ उपस्थित रह सकते हैं। साथ ही अधिकतम दो वाहनों के इस्तेमाल की अनुमति दी गई है। रोड शो के लिए भी दस की जगह मात्र पांच वाहन की मंजूरी दी गई है। बिहार के सभी दो सौ तैंतालीस सीटों पर अकेले दम पर चुनावी मैदान में उतरेगी प्लूरल्स पार्टी। प्लूरल्स पार्टी के जनरल सेक्रेटरी अनुपम सुमन ने मीडिया से बातचीत के दौरान बताया है कि आगामी बिहार विधानसभा चुनाव में सभी दो सौ तैंतालीस सीटों पर अकेले अपने दमखम पर प्लूरल्स पार्टी के प्रतिनिधि उतरने वाले हैं, जिससे कि उम्मीदवारों को अपने क्षेत्र में चुनाव प्रचार करने का और लोगों से जनसंपर्क करने का अच्छा समय मिल रहा है। पार्टी चुनाव के पहले और चुनाव के बाद किसी के साथ कोई गठबंधन नहीं करेगी। प्लूरल्स पार्टी की तरफ से साफ तौर पर कह दिया गया है कि हमारा सपना सत्ता में आने के बाद दस साल के अंदर राज्य को देश का नंबर वन राज्य बनाना है। तेजस्वी यादव पर भड़के गिरिराज पर चुनाव से पहले लगातार विपक्षी दल को निशाने पर ले रहे हैं। इसी क्रम में बीते दिन नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुख्यमंत्री Nitish kumar को निशाने पर लिया था, जिसके जवाब में भाजपा नेता गिरिराज सिंह ने तेजस्वी यादव को निशाने पर लिया है। उन्होंने कहा है कि विपक्ष बिना किसी आधार के आरोप लगाता है। सवाल यह नहीं है बल्कि यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के छह साल में काम को देखा जाना चाहिए। प्रधानमंत्री मोदी ने घर घर बिजली पहुंचाई है, सड़क निर्माण करवाया है। प्रधानमंत्री ने छह साल के कार्यकाल में जिस तरीके से काम किया है उसके बाद विपक्ष कहीं है ही नहीं।
झारखंड सरकार पर बरसे तेज प्रताप यादव। बिहार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने झारखंड सरकार के रवैये पर अपनी नाराजगी दिखाई है। मिली जानकारी के अनुसार झारखंड सरकार की तरफ से तेज प्रताप यादव के खिलाफ मामला दर्ज होने के बाद नाराज तेज प्रताप यादव ने कहा है कि मामला तो झारखंड सरकार पर होना चाहिए। मैं तो अपने पिता से मिलने गया था, मैंने गेस्ट हाउस की मांग की थी, सरकार ने मुझे गेस्ट हाउस नहीं दिया। सरकार को व्यवस्था करनी चाहिए थी। झारखंड सरकार को मामले के बारे में फिर से सोचना चाहिए। रालोसपा ने इस बार विधानसभा चुनाव में जदयू के जीरो पर आउट होने का किया दावा। मुख्यमंत्री Nitish kumar ने अपने कार्यक्रम में कुछ दिनों पहले ही अपनी उपलब्धियों का जिक्र किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि मेरे काम को याद रखिएगा और काम पर ही वोट दीजिएगा। इसी बयान को अब विपक्षी दल ने उठाना शुरू कर दिया है, जिसको लेकर रालोसपा महासचिव सह प्रवक्ता धीरज सिंह कुशवाहा ने सरकार को निशाने पर लिया है और कहा है कि Nitish kumar को उनका यह बयान जदयू के लिए मुसीबत साबित करने वाला है, क्योंकि अगर बिहार विधानसभा चुनाव में जनता ने नीतीश के काम को याद रखकर वोट किया तो जदयू जीरो पर आउट हो जाएगी। सबको याद है कि कोविड नाइन्टीन के माहौल के शुरू होने के बाद मुख्यमंत्री Nitish kumar ने किसी की एक नहीं सुनी थी। एक सितंबर से इकतीस सितंबर तक राहुल गांधी करेंगे वर्चुअल रैली का आयोजन। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर सरगर्मी बढ़नी शुरू हो गई है और यही कारण है कि कोविड नाइन्टीन के माहौल के बीच में चुनाव का होना लगभग तय माना जा रहा है, जिसके बाद अब सभी राजनीतिक दल तैयारियों में जुट गए हैं। इसी क्रम में कांग्रेस ने भी बिहार में अपनी पार्टी को मजबूत करने के लिए रणनीति बनानी शुरू कर दी और यही कारण है कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी बिहार में चुनाव को लेकर एक सितंबर से वर्चुअल रैली का आयोजन करने वाले हैं। अधिकारियों की माने तो तीस सितंबर तक लगातार वर्चुअल रैली का आयोजन करवाया जा रहा है, जिसमें कांग्रेस की तकरीबन सौ रैलियां आयोजित होंगी। चेन्नई सुपर किंग्स के बल्लेबाज सुरेश रैना ने टीम से बाहर होने की बताई वजह। सुरेश रैना ने टीम से बाहर होने की वजह का खुलासा किया है, जिसके तहत उन्होंने बीते दिन बताया है कि उन्होंने यह फैसला अपने परिवार, खास करके अपने दोनों बच्चों की वजह से लिया है। मिली जानकारी के अनुसार सुरेश रैना ने अपने दोनों बच्चे ग्रेसिया और रियो की वजह से यह फैसला लिया है। रैना को इन दोनों की काफी चिंता थी। उन्होंने कहा है कि उनके परिवार से ज्यादा जरूरी उनके लिए कुछ भी नहीं है। इसमें कोई शक नहीं कि वो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं और उनके लिए कुछ भी छोड़ सकते हैं। स्मार्टफोन में डार्क मोड यूज करना यूजर को पड़ सकता है भारी। आजकल स्मार्टफोन में डार्क मोड फीचर काफी ज्यादा ट्रेंड कर रहा है, मगर यह फीचर यूजर को ही परेशानी में डाल सकता है। डार्क मोड फीचर आपकी आंखों के लिए नाजुक साबित होता है। इस समय स्मार्टफोन के अलग अलग ऐप्स के लिए डार्क मोड फीचर काफी ट्रेंडिंग में है, लेकिन इस फीचर के दिन में इस्तेमाल करना काफी हानिकारक साबित होता है। अगर आप लंबे समय से अपने स्मार्टफोन पर डार्क मोड इस्तेमाल करते हैं तो बाद में आपकी आंखें उसे अडॉप्ट कर लेती हैं और व्हाइट कलर का टेक्स्ट पढ़ना बेहतर लगता है, लेकिन जब आप लाइट मोड पर जाते हैं तो इसका असर आपकी आंखों पर पड़ता है, विजन कमजोर होने लगता है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राजा भैया, Nitish Kumar, Nutan Singh, something special, Lalu Kumar, Pappu Paswan, Virendra Singh, Lakshmipati, Rewa Kumari, Prahlad Singh, Gunjan Patel, Nirala Mohan, Ramdas Singh, Krishna Nandan Verma, Lal Singh Rajput.
इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आगामी विधानसभा चुनाव में पुष्पम प्रिया चौधरी की प्लूरल्स पार्टी लोगों के बीच अपनी लोकप्रियता बनाने में कितनी सफल साबित हो पाएगी? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।